Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे तिरुपति के लड्डू को लेके। प्रेजेंटली आंध्र प्रदेश के तिरुपति टेम्पल में एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी हो गया, जिसमें कहा जा रहा है कि ये जो लड्डू है, मतलब आप में से अगर कोई तिरुपति मंदिर ट्रैवल किए है तो आपको पता है कि वहाँ जाने से वहाँ मंदिर में एक लड्डू आपको मिलता है। तो ये जो लड्डू दिया जाता है, इस लड्डू में प्रेजेंटली कहा जा रहा है कि पास्ट में जब प्रीवियस गवर्नमेंट था आंध्र प्रदेश में, at that point of time laddoo में एनिमल फैट यूज़ किया जाता था ये बनाने के लिए। तो नो डाउट ये जो लड्डू है ये भगवान का आशीर्वाद है और जो कोई भी तिरुपति जाता है हर किसी को, जो कोई भी टेम्पल विजिट करता है, एक लड्डू ज़रूर मिलता है। आज के डेट में भी अगर देखा जाए ये जो लड्डू है ये बहुत पहले से ये प्रथा स्टार्ट हुआ था, लगभग 300 साल पहले से ये प्रथा स्टार्ट हुआ था। और आज के डेट में भी जो कोई भी मंदिर में जाता है उन लोगों को एक लड्डू दिया जाता है फ्री में। मतलब अगर आपको एक लड्डू चाहिए तो वो तो आपको फ्री में मिल जाएगा, और अगर आपको घर के लिए या फिर आपके जो रिलेटिव्स है या फिर पड़ोसी के लिए लड्डू लाना है तब आपको लड्डू खरीदना पड़ता है। ये जो स्टैंडर्ड साइज लड्डू है इनका प्राइस होता है आपका फिफ्टी रुपीज़ ईच, और अगर आपको स्पेशल बड़ा लड्डू चाहिए तो उसका प्राइस होता है आपका टू हंड्रेड रुपीज़ ईच। तो अभी कंट्रोवर्सी क्या है ये पूरा जानने से पहले थोड़ा सा आंध्र प्रदेश का पॉलिटिकल सिचुएशन में हम लोग ध्यान देते हैं। प्रेजेंटली आंध्र प्रदेश में chandrababu naidu का सरकार है जो कि सेंट्रल में बीजेपी को सपोर्ट कर रहा है। chandrababu naidu का जो पार्टी है उसको टीडीपी मतलब तेलुगु देशम पार्टी कहा जाता है। इससे पहले आंध्र प्रदेश में वाईएसआरसीपी का गवर्नमेंट हुआ करता था जिसका सीएम थे जगनमोहन रेड्डी। तो 18 सितंबर को chandrababu naidu NDA legislature party के एक मीटिंग में कहा कि प्रीवियसली तिरुमला जो लड्डू है इसमें बहुत सब स्टैंडर्ड इंग्रेडिएंट्स यूज़ किया जा रहा था, जिसके वजह से इसका जो टेस्ट है ये काफ़ी गिर गया था। प्रेजेंटली गवर्नमेंट को कम्प्लीटली सैनिटाइज किया और अभी जो लड्डू आपको मिल रहा है ये कम्प्लीटली मतलब भगवान का प्रसाद जैसे बनाना चाहिए था वैसे ही बन रहा है और ये पूरा अप टू the mark है, इसका जो क्वालिटी है वो। उनका कहना था ये लड्डू बनाने के लिए ये जो वाईएसआरसीपी गवर्नमेंट था at that point of time different type of animal fats को यूज़ किया जाता था। तो ये बात सुन के जो वाईएसआरसीपी के स्पोक्स पर्सन है वो काफ़ी गुस्सा हो गया। वो अपने तरफ से बोला ये सारा जो इन्फॉर्मेशन ये बहुत ही गलत है, ऐसा हो ही नहीं सकता, हम लोग हमारे टाइम में एग्जैक्टली बेस्ट लड्डू प्रोवाइड करते थे। On the other side TTD मतलब तिरुमला तिरुपति देवस्थानम, ये एक ऐसा संगठन है जो वेंकटेश्वरा टेम्पल को संभालता है। इनके जो फॉर्मर चेयरपर्सन थे जो कि प्रेजेंटली वाईएसआरसीपी के एक सीनियर लीडर है, उनका कहना था कि ये जो बात है ये काफ़ी गलत है, chandrababu naidu अपने तरफ से पॉलिटिक्स के लिए कुछ भी बोल देते हैं। ऑन the other side ये जो बात है इसमें कोई भी वैलिड पॉइंट नहीं है। वो लोग अपने तरफ से जो इंडिजिनियस काव है जो गुजरात से बिलोंग करता है, राजस्थान से बिलोंग करता है, उसी काव का दूध से प्योर घी बनाते हैं और वही घी से ये लड्डू बनता है। नो डाउट हर कोई अपने आप को सेफ साइड में रखने का कोशिश करेगा और हर कोई बोलेगा कि हमारे टाइम में हमने जो किए है वो सबसे बेस्ट है।
तो आगे चलने से पहले एक बार ये लड्डू के बारे में पूरा जान लेते हैं। ये जो प्रथा है, ये हर किसी को लड्डू देने का, ये 300 साल पुराना है। 1715 से जो कोई भी आपका ये टेम्पल विजिट करता है at that point of time उन लोगों को एक लड्डू दिया जाता है। और तब से आज तक अगर देखें ये लड्डू हमेशा जो भी डिवोटीज है उन लोगों को ये लड्डू सर्व किया जाता है। ऑन the other side ये लड्डू को जीआई स्टेटस मिला है, मतलब ये जो नेम है, मतलब Tirupati Laddoo, ये और कोई अपने बिजनेस के लिए यूज़ नहीं कर सकता है। दुनिया भर में ये लड्डू फेमस है, मगर कोई भी अपने बिजनेस के लिए ये नेम जो है ये यूज़ नहीं कर पाएगा। इसके अलावा भी अगर ये लड्डू बनाने का जो प्रोसेस है उसको अगर हम लोग देखें तो जिस किचन में ये लड्डू बनता है उस किचन को पोटू कहा जाता है। और ये लड्डू जो बनाते हैं वो लोग अपने जो हेड है उसको शेव करना पड़ता है, मतलब आपके सर में एक भी बाल नहीं रहेगा। ऑन द अदर साइड एक क्लीन वॉश सिंगल क्लॉथ आपको पहनना पड़ेगा जब आप ये लड्डू बनाएंगे। जो ये लड्डू बनाते हैं उन लोगों का मतलब ये बहुत ही पुराना फैमिली ट्रेडिशन है। उन लोगों के फैमिली में उन लोगों के जो पिताजी थे या फिर उन लोगों के भी पिताजी थे, वो लोग ये लड्डू ही बनाते थे। और आज के डेट में अगर देखा जाए ये लड्डू जब बनते हैं तो बहुत कुछ मानने के बाद, मतलब ये जो रिचुअल्स है ये सब मानने के बाद ये लड्डू बनाया जाता है। फर्स्ट बैच जब लड्डू का निकलता है, मतलब पहला जो लड्डू बनता है दिन में, वो लड्डू जब निकलते हैं at that point of time सबसे पहले जो भगवान है उनको ये लड्डू पेश किया जाता है। और भगवान का ये लड्डू खाने के बाद वो लड्डू फिर से ये जितना भी लड्डू बनता है सबके साथ मिक्स किया जाता है और फिर ये लड्डू जो डिवोटीज हैं उन लोगों को सर्व किया जाता है। ये लड्डू बनाने के लिए 10 तरह के इंग्रेडिएंट्स लगते हैं। उनमें से वन ऑफ द मेजर जो है वो है घी। पर डे 400 से 500 केजी प्योर घी, 750 केजी कैशू नट, 500 केजी किशमिश और 200 केजी कार्डमन लगता है। टीटीडी अपने तरफ से ये जो घी है इसको प्रोक्योर करता है और साल में लगभग 5 लाख किलो घी ये लड्डू बनाने के लिए लगता है। टीटीडी अपने तरफ से हर छः महीने में ये घी प्रोक्योर करते हैं। और आज के डेट में अगर देखा जाए ये जो आंध्र प्रदेश का मार्केट है यहाँ अमूल ने ऑलरेडी एंट्री ले लिया है और प्रेजेंटली अमूल जो है ये one of the biggest supplier है घी का। टीडीपी मतलब chandrababu naidu के जो पार्टी है उनके द्वारा एक टेस्ट रिपोर्ट पब्लिश किया गया है। जो टेस्ट रिपोर्ट बनाया है एनडीडीबी काफ, मतलब centre for analysis and learning in livestock and food. इन लोगों का काम है, इन लोग अपने तरफ से डिफरेंट टाइप ऑफ जो डेयरी प्रोडक्ट है, जो मिल्क प्रोडक्ट है, जो मिल्क है, उनको टेस्ट करता है और उनको टेस्ट करने के बाद ये लोग अपने तरफ से ये रिपोर्ट पब्लिश करते हैं। इस रिपोर्ट में कहा जा रहा है जो सैंपल इन लोगों को मिला था, जो वाई एस आर सी पी के टाइम में लड्डू बने थे, उस लड्डू में palm oil, fish oil, beef tallow और लर्ड यूज किया गया है। लर्ड मतलब ये आपका जो पिग होता है उनका जो एक्सेस चर्बी होता है उसको लर्ड कहा जाता है। इस रिपोर्ट का कॉपी को टीडीपी ने अपने तरफ से पब्लिकली शेयर कर दिया है और कितना इंग्रेडिएंट्स किस लेवल पे है सारा कुछ आपको इस रिपोर्ट में देखने को मिल जाएगा। इस रिपोर्ट ने आंध्र प्रदेश में हलचल मचा दिया। On the other side YSRCP का कहना है कि ये सब गलत है, chandrababu naidu अपने पॉलिटिकल करियर के लिए कुछ भी कर सकते हैं और इसीलिए chandrababu naidu ने ये स्टेप लिया है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें कांग्रेस को, तो कांग्रेस के तरफ से बोला गया है कि सीबीआई जांच होना चाहिए। तो ये जो चैप्टर अभी स्टार्ट हुआ है ये इतना जल्दी खत्म होने वाला नहीं है। आगे जाके इस चैप्टर में बहुत सारे पेजेस ऐड होंगे, बहुत सारे कहानी और भी ऐड होगा। जब भी कोई नया अपडेट आता है इस इंसिडेंट को लेके तो मैं आप लोगों के लिए एक अलग सा नया वीडियो बना दूंगा। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा है। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा है तो आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul, A T A N U space P O L को जाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब भी सब्सक्राइब कर रहे हैं बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, डिफरेंट टाइम में वीडियो आता है, जैसे ही आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। इसके अलावा भी मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस है, जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपका लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ आप ये शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है, आपको क्या देखना पसंद है उन तक पहुंचता है और हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग का रोजी रोटी चलता रहता है। आज ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।